Hello dear students, welcome to my YouTube channel SkyGyan. आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ, अभी जो कल एक लेटर आया है जिसमें आपको बोला गया है कि आपको अपना Aadhar Authentication और फैमिली आईडी कार्ड बनाना है। इस लेटर में बोला गया है कि आपको जो bteup की वेबसाइट है bteup.ac.in, वहाँ जाना है। उसमें आप स्टूडेंट लॉगिन में जाएंगे, अपना लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको अपना वहाँ पर आधार जो है वो आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डाल के अपना जो फैमिली आईडी कार्ड है उसको क्रिएट करना है, ठीक है। और इसकी लास्ट डेट दी है 9 नवंबर 2023, ठीक है। क्योंकि इसको बोला गया कि प्रमुख सचिव महोदय व्यक्तिगत रूप से इसका मॉनिटरिंग कर रहे हैं, तो इसलिए हमें जो आप सारे जो स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हों, सेकेंड ईयर के हों, थर्ड ईयर के हों या वो किसी भी ब्रांच के हों, ठीक है, एनी ब्रांच, तो सभी को ये काम कंपलसरी है करना है, ठीक है। अब मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि कैसे आप अपना स्टूडेंट लॉगिन पर जाके Aadhar Authentication Authentication या फिर फैमिली आईडी कार्ड बना सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं आपको आगे दिखाता हूँ। सबसे पहले जब आप B T website bteup.ac.in की वेबसाइट पर जाएंगे, ठीक है, तो वहाँ पर आपको ये स्टूडेंट लॉगिन मिलेगा, ठीक है। आपको अपना एनरोलमेंट नंबर डालना है और फिर अपना पासवर्ड डालना है। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन है, वहाँ से आप अपना पासवर्ड री-, रीसेट कर सकते हैं, ठीक है। जब आप यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं कई सारे ऑप्शन आएंगे, ठीक है। बहुत सारे ऑप्शन हैं, इनको देख सकते हैं आप, या फिर आप ये देख सकते हैं यहाँ पर साइड में दिया हुआ है सेवाएं, ई सेवाएं या फिर आधार वेरिफिकेशन। तो आपको क्लिक करना है यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन पर, ठीक है। जैसे ही आप आधार वेरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर इस तरह से ये आधार वेरिफिकेशन वाला ये पॉइंट खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको ये सारी चीज़ें डालनी है, enrolment number, name, father's name, mother's name, date of birth, mobile number, institute, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है और फिर यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप वेरीफाई आधार पे जब क्लिक करेंगे तो अगर आपका जो फैमिली आईडी कार्ड है, ठीक है, अगर आपका फैमिली आईडी कार्ड पहले से बना हुआ है। फैमिली आईडी कार्ड क्या है, जैसे आपका राशन कार्ड, ठीक है, राशन कार्ड है, अगर आपका वो पहले से बना हुआ है तो यहाँ पर आपका फैमिली आईडी कार्ड डिस्प्ले होने लगेगा। और अगर नहीं बना है तो आपको एक एरर आएगी, ठीक है। वो एरर क्या है, जैसे अगर आपका आईडी कार्ड बना है तो यहाँ पर आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली लिख के आ जाएगा, ठीक है। और अगर आधार वेरीफाई नहीं होता है, ठीक है, तब यहाँ पर एक एरर आएगी, ये लिख लिख के आएगा Aadhaar details not verified error और समथिंग समथिंग ये सब लिख के आएगा, ठीक है। अब क्योंकि अगर आपके में ये एरर आती है तब आपको क्या करना है आगे, उसमें मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अदरवाइज़ आपका आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली हो जाएगा, आपका काम यहीं पर ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना होगा, यहाँ पर ये अगर आपका फैमिली आईडी कार्ड नहीं बना हुआ है तो उस अवस्था में फैमिली आईडी क्रिएट करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे जाना होगा, ठीक है, family ID dot U P dot G O V dot in, ठीक है। अब जब आप इस आईडी पे जाएंगे तो वहाँ पर आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है, रजिस्टर। जब रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आपका नाम पूछेगा, ठीक है। नाम के बाद आपका मोबाइल नंबर पूछेगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद जब आप उसको सबमिट करेंगे, ठीक है, सबमिट करने के बाद ओटीपी आएगा, ठीक है। आप ओटीपी डालेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको लॉगिन करना है फिर से जाके, ठीक है। लॉगिन करने पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, ठीक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको ओटीपी आएगा। ओटीपी आप जब डालें डालेंगे तब आपका जो ये फैमिली आईडी का पोर्टल है आपका वो लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आपको वहाँ पर आपके जो मेंबर्स हैं, फैमिली मेंबर्स, उनके रजिस्ट्रेशन करने होंगे। That means कि आपको उनके नेम, आधार नंबर वगैरह वगैरह सारी डिटेल्स डाल के फाइनली सबमिट कर देना होगा, ठीक है। जब आप सबमिट कर देंगे तो आपको फैमिली आईडी एक मिल जाएगी, ठीक है। तो ये प्रोसेस है आपको इस फैमिली आईडी कार्ड बनाने का। उसके बाद जब आपको ये फैमिली आईडी कार्ड मिल जाएगा, ठीक है, तब आप क्या करेंगे, वापस यहाँ पर B T U P dot A C dot in पर आएंगे और स्टूडेंट लॉगिन करेंगे और फिर अगेन यहाँ पर फैमिली आईडी डाल के वेरीफाई कर देंगे, ठीक है। फाइनली ये आपका स्टेप यहाँ पर जब आप यहाँ पर फैमिली आईडी नंबर डाल देंगे, वेरीफाई करेंगे तो लिख के आ जाएगा Aadhaar is verified successfully, right. तो ये सारा प्रक्रिया आपको अपनाना है।
I hope आपको स्टेप्स समझ में आ गए होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है, और या फिर आप संस्था आकर भी पूछ सकते हैं। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। Thank you very much.